यानी एनडीए गठबंधन से ये सीट जदयू के खाते में जा रही है, तो वहीं राजद गठबंधन से ये सीट माले में जाने के आसार लग रहे हैं। ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि कभी बीजेपी और राजद जो एक दूसरे के आमने सामने होते थे और जो वोटर होते थे वो भी एक दूसरे के आमने सामने होते थे, यानी बीजेपी और राजद की यहाँ पे घमासान हुआ करती थी। लेकिन इस बार परिस्थिति ऐसी बदली है कि इस बार निर्दलीय उम्मीदवारों का बोलबाला अभी निर्दलीय के रूप में आप लोगों के बीच जा रहे हैं और सिवान में ऐसा परिस्थिति बना है कि लोग निर्दलीय ज्यादा आ रहे हैं। क्या
तो मैं पेशे से डेटा साइंटिस्ट हूँ और मेरा काम रिसर्च का रहता है।
जी। जी।
तो कोरोना के बाद आने के बाद मैंने यहाँ पे ग्राउंड पे रिसर्च, पंद्रह से बीस साल की राजनीति उठा के देख लीजिए, क्या आप हम में से किसी के घर का लड़का, एक युवा लड़का नेतृत्व में आगे आया है?
जी जी।
नहीं। पहले मैं शुरू किया था, अब देखिए बड़े बड़े जो चेहरे हैं मेरे मेरे पैरेलल आके खड़े हो गए हैं, उनकी लड़ाई मुझसे।
वो भी निर्दलीय जी।
हमारे सिवान में या पूरे बिहार में हुआ ही क्या है।
जी।
अगर आप दूसरे स्टेट को देखें, कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारा राज्य कहां से कहां गया है।
हाँ।
जंगल राज, जंगल राज 2.0, अब 3.0, ऐसी स्थिति है।
लगता है आपको अभी भी जंगल राज है सिवान?
बिल्कुल क्यों नहीं है। जंगल राज का मतलब क्या होता
B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers, DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, सिवान।
सरदर्द, मिर्गी, नशा, भूलने की बीमारी, अत्यधिक गुस्सा आना, घबराहट एवं नस की समस्याओं से अगर आप भी हैं परेशान तो मिलिए शहर के मशहूर साइकाट्रिस्ट डॉक्टर पंकज कुमार गुप्ता से। हमारा पता है डॉक्टर रामाजी चौधरी से सौ कदम पूरब, डॉक्टर्स कॉलोनी, बहड़िया रोड, सीवान। संपर्क नंबर पचासी तीन निन्यानवे तैंतालीस एक इक्यावन।
कभी बीजेपी और राजद को लेकर सिवान में काफी घमासान हुआ करता था, लेकिन सिवान की राजनीति में ऐसा पहली बार देखने को मिल रहा है कि ना ही इस बार राजद होगी और ना ही बीजेपी, यानी एनडीए गठबंधन से ये सीट जदयू के खाते में जा रही है, तो वहीं राजद गठबंधन से ये सीट माले में जाने के आसार लग रहे हैं। ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि कभी बीजेपी और राजद जो एक दूसरे के आमने सामने होते थे और जो वोटर होते थे वो भी एक दूसरे के आमने सामने होते थे, यानी बीजेपी और राजद की यहाँ पे घमासान हुआ करती थी। लेकिन इस बार परिस्थिति ऐसी बदली है कि इस बार निर्दलीय उम्मीदवारों का बोलबाला ज्यादा हो गया है। और आज हमारे साथ स्टूडियो में एक निर्दलीय उम्मीदवार मौजूद है जो कि सिवान लोकसभा से निर्दलीय के रूप में लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं और लोगों के बीच जाकर अपनी बात रख रहे हैं। हम बात कर रहे हैं Prakash Mani Tiwari की। Prakash Mani Tiwari जी का स्वागत है हमारे स्टूडियो में, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
था? आपका धन्यवाद।
इनके बारे में इनके बारे में थोड़ा सा आपको बता दें कि ये पेशे से एक इंजीनियर हैं और आपको बता दें कि कई सारे गल्फ कंट्री में ये काम कर चुके हैं और उसके बाद से अब ये सिवान आ चुके हैं। मूल रूप से ये सिवान के दरौली के रहने वाले हैं और अब सिवान की जनता के बीच लगातार जा रहे हैं।
तो बात की शुरुआत करते हैं। प्रकाश जी, ये बताइए, आप जो चुनावी मैदान में है, पिछले दिनों भी बातचीत हुई, अभी निर्दलीय के रूप में आप लोगों के बीच जा रहे हैं और सिवान में ऐसा परिस्थिति बना है कि लोग निर्दलीय ज्यादा आ रहे हैं, क्या कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, मैं तो शायद आपके ही चैनल या किसी और चैनल के माध्यम से कहा था कि इस बार की जो लड़ाई है निर्दलीय वर्सेस निर्दलीय है, और इस बार कैंडिडेट का चेहरा मैटर करेगा, पार्टी मैटर नहीं करेगी, भले कोई भी आए।
जी। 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 जी।
आप वर्तमान राजनीतिक परिस्थिति अगर उठा के देख लें तो हाल ये है कि अभी भी असमंजस की स्थिति बनी हुई है कि ऐसे ऐसे निर्दलीय आ गए हैं कि हम किसे खड़ा करें अपने पार्टी से, किस तरह समीकरण बनाया जाए कि हम जीत जाएं।
जी। बनी हुई। अच्छा, जब पहली बार आपने निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने की बात कही थी तो थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि लोकसभा चुनाव है और निर्दलीय लड़ रहे हैं, लेकिन अब जब बड़े बड़े दिग्गज भी निर्दलीय के रूप में आ चुके हैं, जैसे पूर्व सांसद शहाबुद्दीन साहब की पत्नी heena shahab निर्दलीय के रूप में मैदान में आ रही हैं, सिवान में दो बार सांसद रह चुके हैं omprakashyadav भी निर्दलीय के रूप में आ रहे हैं, इससे आपको कितनी मजबूती लग रही है?
और देखिए, <clears throat> सबसे पहली बात तो मैं पेशे से डेटा साइंटिस्ट हूँ और मेरा काम रिसर्च का रहता है।
जी। जी। जी।
तो कोरोना के बाद आने के बाद मैंने यहाँ पे ग्राउंड पे रिसर्च किया था और रिसर्च करने के बाद मुझे जो वैक्यूम दिखाई दिया था, और मैंने कहा भी आज से एक साल पहले भी मैं इंटरव्यू में कहा था कि बिहार की राजनीति में बहुत बड़ा वैक्यूम है,
जी। जी।
थर्ड पार्टी की एंट्री हो सकती है यहाँ पे और बहुत सारे युवाओं की आवश्यकता है।
जी।
जो भी पुराने नेतृत्व हैं उससे लोग काफी क्षुब्ध हैं ग्राउंड पे।
हम्म, हम्म, हम्म।
कोरोना की वजह से लोगों को आईना दिख गया कि उनके नेतृत्व ने उनको उनके लिए किया क्या है।
कुछ नहीं किया।
आप 15 से 20 साल की राजनीति उठा के देख लीजिए, क्या आप हम में से किसी के घर का लड़का, एक युवा लड़का नेतृत्व में आगे आया है?
जी, जी।
नहीं आया। मतलब किसी भी युवा को यहाँ पे चांस ही नहीं दिया जा रहा है कि वो आगे उठ के आए और लीडरशिप में पार्टिसिपेट करे।
मौका मौका ही नहीं दिया था। जी। हम्म।
तो ये चीजें कब तक आप दबा के चला सकते हैं? बड़े नेताओं के थ्रू ये सब चीजों पे पाबंदी लगा दी गई है कि आप ऐसा समीकरण बनाया जाए कोई भी युवा नेतृत्व तो सामने आ ही नहीं सकता है।
जी।
लेकिन ये चीजों को आप काफी दिन तक टाल मटोल नहीं कर सकते हैं।
नहीं
युवा जागृत होंगे, हम हो या कोई और हो, युवा तो आएंगे ही।
जी।
तो यही है, पहले मैं शुरू किया था, अब देखिए बड़े-बड़े जो चेहरे हैं मेरे, मेरे पैरेलल आके खड़े हो गए हैं, उनकी लड़ाई मुझसे है इस बार।
वो भी निर्दलीय जी। बिल्कुल, निर्दलीय निर्दलीय की लड़ाई होगी इस बार निर्दलीय।
ये लिख के रखिए, इस बार जितने भी प्रतिनिधि आएंगे सबकी लड़ाई Prakash Mani Tiwari के साथ है, क्योंकि मैं एजेंडा बेस्ड पॉलिटिक्स कर रहा हूं, मुद्दा की राजनीति कर रहा हूं।
अच्छा, आप आप एजेंडा बेस्ड ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं, लेकिन जब लोगों के बीच जा रहे हैं क्या कुछ दिख रहा है, क्या ऐसा कुछ है जो बदलाव होना चाहिए जो लग रहा है अब तक नहीं हुआ सिवान में?
देखिए, हमारे सिवान में या पूरे बिहार में हुआ ही क्या है।
जी।
अगर आप दूसरे स्टेट को देखें, कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारा राज्य कहां से कहां गया है।
हाँ।
जंगल राज, जंगल राज 2.0, अब 3.0, ऐसी स्थिति है।
लगता है आपको अभी भी जंगल राज है सिवान
बिल्कुल क्यों नहीं है। जंगल राज का मतलब क्या होता था?
मतलब पूरे बिहार में।
दिन दहाड़े मर्डर होता था। आज क्या मर्डर रुक गया है? दिन दहाड़े क्राइम हो रहा है, दिन दहाड़े लड़कों को गोली मार दी जा रही है, कौन सी घटनाएं नहीं हो रही?
जी।
अगर आप पिछले नब्बे और 2000 के दशक का आप पर डे का मर्डर का काउंट उठाएं और आज का उठाएं, और सुशासन है, सब कुछ है, व्यवस्था अच्छी है, फिर भी आप जाके देखिए आज पर मर्डर हो ही रहा है।
मर्डर हो ही रहा।
तो आप जंगल राज किसे कहते हैं? जंगल राज इसी ने इसी को ना कहते हैं कि आपका लाइफ सेफ नहीं है, आप रोड पे निकलते हैं तो भरोसा नहीं है कि किसकी वजह से, किस दुश्मनी, किस बात की वजह से आपका मर्डर हो जाए। ये तो ये तो एक हो गया जंगल राज।
अच्छा आ
और नेताओं की लापरवाही की वजह से दिन प्रतिदिन हम अरे आपके परिवार के भाई, कोई सदस्य सड़क दुर्घटना में दम तोड़ रहा है या नशे के गिरफ्त में कोई बच्चा आके अपनी दम तोड़ रहा है या नशे के गिरफ्त में जा रहा है, जो जीते जीते मर रहा है, तो आप इसको क्या कहेंगे?
दूसरा मर जा रहा है।
जंगल राज नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसे आप?
अच्छा, आप डाटा साइंटिस्ट हैं तो आपको क्या लगता है, आपने क्या कुछ रिसर्च किया सिवान की राजनीति पर?
देखिए, सीवान की राजनीति पे जो मेरा ये था कि आ,
क्योंकि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की धरती है, कितने सुनने में कितना अच्छा लगता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की धरती है, लेकिन जब जाइए विकास के मामले में कुछ नहीं।
तो हाँ देखिए, मुझे ये दिखा यहाँ पे कि शुरू से ही यहाँ का जो सिस्टम चला आ रहा है राजनीति का, अगर आप एनडीए की बात कर लें या राजद की बात ले लें, तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक रहा है हमारे बिहार की या सिवान की राजनीति को, किसी भी अच्छे चेहरे को कोई भी पार्टी टिकट दे ही नहीं है। टिकट किसको मिला है? जो मर्डरर है, क्रिमिनल है, जो जेल में गया है। आप उठा के देख लीजिए करंट विधानसभा से लोकसभा तक के प्रत्याशी को, उनको लोगों ने ज्यादा, मतलब नेताओं ने, जो भी पार्टीज है उनको ज्यादा महत्व दिया है।
बिल्कुल बिल्कुल, उनको ज्यादा महत्व दिया गया। जैसे बिहार में अशोक महतो को साठ साल की उम्र में बोला गया अशोक महतो को कि आप शादी कर लीजिए, यही लालू यादव बोले कि शादी कर लीजिए और आपको टिकट मिल जाएगा आपकी वाइफ को।
हाँ, अभी देख, हाँ, आपको टिकट मिले, तो वही सब चीजें हैं।
जी, यानी आज भी बढ़ावा दिया जा रहा है उस चीज को।
हाँ, बढ़ावा दिया जा रहा है, जो कि यहाँ का कल्चर बन गया है।
जी।
वहीं अगर आप देखेंगे, अगर एनडीए की बात ले लें तो बीजेपी की अगर बात लेते हैं आप, तो बीजेपी में एक से बढ़कर एक चेहरे थे, लेकिन किसी को सामने आज तक नहीं लाए लाने दिया गया यहाँ पे। उसी तरह राजद में भी ऐसा नहीं है कि यादव में या मुस्लिम में कोई अच्छे चेहरे नहीं है, उनको आगे नहीं लाया जा सकता है। एक से बढ़कर एक लड़के हैं, डॉक्टर, इंजीनियर, अच्छे पोजीशन में है, उनको लाया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे लोग उस दिशा में डिमांड भी नहीं कर रहे, मुझे लग रहा है, या कहिए तो राजनीति का ऐसा समीकरण बना दिया जा रहा है कि वैसे लोगों को सामने आने ही नहीं दिया जा रहा है।
अच्छा, आप कह रहे हैं जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, उनको सामने लाने नहीं दिया जा रहा है या कोई पार्टी उनको रिप्रेजेंट नहीं कर रही है सामने लाके। आप ये बताइए, चूंकि आप खुद अपना जॉब छोड़ के आए हैं, अमेरिका में आप अच्छा खासा जॉब कर सकते थे, बावजूद इसके आप सिवान में आए हुए हैं, तो एक रिस्क भी तो आपको दिखाई देता होगा। कितना रिस्क है? मान लीजिए आप अपना नौकरी छोड़कर आए हैं, आप कह रहे हैं डॉक्टर इंजीनियर कैसे आएंगे, जहां पे आप कह रहे हैं कि क्रिमिनल टाइप के लोग हैं, बाहुबली टाइप के लोग हैं।
हाँ, देखिए, वो पार्टी जब तक सपोर्ट नहीं करेगी, जो भी अच्छी पार्टी, अगर पार्टियों में क्या इथिक्स बोल के कुछ रह ही नहीं गया है।
जी।
हम और आप बहुत इथिक्स से चलते हैं, लेकिन पार्टियों में हाई लेवल पे कोई इथिक्स है ही नहीं।
हाँ। हाँ।
तो यही वजह है कि अच्छे जो लोग हैं पार्टी से, पॉलिटिक्स से दूरी बनाए रखे हैं। नमस्कार भाई, बस उतना से काम चला लेते हैं। रिस्क तो है। देखिए पर्सनल फाइनेंशियल लॉस है मुझे, मेरे बच्चे का जो एडमिशन होना चाहिए आज के डेट में न्यूयॉर्क में, मैं यहाँ पे अपने करमाहा के स्कूल में पढ़ाने पे मजबूर हूँ। मजबूरी नहीं, मेरा ये है कि भाई मैं यहाँ पे हूँ तो यहाँ पे भी पढ़े, यहाँ पे समझे, क्योंकि आज नहीं तो कल ये समस्या जो है और ज्यादा बढ़ जाएगी। जो
लेकिन एक चीज तो आपके साथ अच्छी है कि आप कह रहे हैं कि न्यूयॉर्क में मेरा लड़का पढ़ाई कर रहा होता, लेकिन वैसी स्थिति को छोड़कर आप सीवान में आए हुए हैं, तो आपसे तो बहुत कुछ लोगों को सीखना चाहिए। तो आप उन युवाओं को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो युवा रिस्क नहीं लेना चाहते, जो अमेरिका में जाकर जॉब करते हैं, दिल्ली में जाकर जॉब कर, करते हैं और बिहार के राजनीति में उनका कोई योगदान नहीं होता है?
देखिए, मैं तो ये विभिन्न चैनलों के माध्यम से कहना चाहता हूं कि जो भी युवा हैं, जीतना हारना हटाइए, ये बहुत दूर की चीज है। हमें हर एक मुद्दे पे आवाज उठाना जरूरी है, क्योंकि जब हम आवाज उठाएंगे तो एक विश्लेषण करके, एक चीजों को समझ के, फैक्ट को हम लोग लोगों के सामने लाएंगे। तो जरूरी नहीं है कि पार्टी हमें टिकट ही दे, तो टिकट के भरोसे आप कब तक बैठे रहिए। कितने अच्छे युवा हैं जो पॉलिटिक्स में बहुत अच्छा कर सकते हैं, समाज के प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम्स है, उनको डर है कि पार्टी से जाएंगे तो टिकट मिलेगा ही नहीं। ऑलरेडी पहले से वहां पे लंबी कतार लगी हुई है, लोग उसी पे जिंदगी काट रहे हैं।
बहुत लोग बैठे हुए टिकट के।
तो हमें ये माइंडसेट बदलना पड़ेगा, हमें खुद आगे आना पड़ेगा, आगे आके आव, अपनी आवाज को बुलंद करना पड़ेगा। जब तक हम अपना हक नहीं मांगेंगे हमें नहीं मिलेगा।
अच्छा ठीक है, लोग टिकट पर निर्भर होते हैं, लेकिन एक सच्चाई तो ये भी है कि जनता जिता कर भेजती है।
हाँ।
मान लीजिए कोई टिकट लेके आया, लेकिन जिता के तो जनता भेजेगी ना।
जी बिल्कुल।
तो लोगों को भी इतना भरोसा तो होना चाहिए, जनता को भी ये चीज चाहिए कि ऐसे लोगों को चुने जिसको टिकट मिले या ना मिले, बेहतर लोग हो, तब तो विश्वास बढ़ेगा।
देखिए, ये तो आपको प्रूफ करना पड़ेगा।
जी।
देखिए, मेरा जो प्रयास रहा पिछले, आप लोग शायद एक साल होने जा रहा है, आप लोगों ने मेरा प्रेस कॉन्फ्रेंस लिया था, उससे डेढ़ दो साल पहले से मैं ग्राउंड पे घूम रहा था, फिर जाके मैं हिम्मत किया कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करूं, लोगों को बताऊं।
जी, जी। जी। जी, करना चाहिए।
तो देखिए, मैं जनता के पास जाके अपने बारे में बताता हूं, मैं प्रॉब्लम्स के बारे में बात करता हूं कि हर तीसरे घर में एक नशा में लड़का लिप्त हो रहा है, रोडों की चौड़ाई नहीं बढ़ाई जाती है, बस जो बना हुआ है रोड है उसी को बना दिया जाता है, नली और नाली और गली के नाम पे जो आपका फंड आता है उसका यूज हो जाता है। रोडों की चौड़ाई नहीं बनने से क्या होता है, हमारे आपके घर के लड़का जो है रोड एक्सीडेंट के शिकार होते हैं, और मुझसे बड़ा भुक्तभोगी कौन होगा। मुश्किल से अभी दस पंद्रह दिन पहले मेरे भाई जो है बहुत गंभीर रूप से जख्मी, अभी भी हॉस्पिटल में है, रोड एक्सीडेंट के शिकार हुआ। और ये मुद्दा पिछले मैं एक साल से उठाते आ रहा हूं, तो जिसके ऊपर पड़ेगा वही इस चीज को समझ सकता है। नशे की वही हालत है, हमारे तीन साल की डिग्री यहाँ पे पांच से छह साल में मिलती है। तो देखिए इसका साइड इफेक्ट कितना है। जो युवा है दूसरे स्टेट में जाके जस्टिफाई नहीं कर पाते हैं कि भाई तीन साल की डिग्री आप पांच साल में क्यों मिला, आपको ईयर बैक था कि क्या था।
तो ये सब बहुत सारी समस्याएं हमारे समाज की जो हम युवाओं को आगे आके लोगों के सामने रखना पड़ेगा और इसका समाधान करना पड़ेगा।
अच्छा, एक सवाल और आपसे लेंगे कि अभी जो निर्दलीय के रूप में कई सारे उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं चुनावी मैदान में, उसी निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में आप भी खड़े हो रहे हैं उसी मैदान में, तो क्या कुछ अपील करेंगे लोगों से आप?
जी जी। देखिए, मैं लोगों से अपील यही करूंगा कि इस बार की जो राजनीति है हमारी,
जी।
आप लोग ने तो 15-20 साल से राजनीति देख ही रहे हैं।
हाँ।
अभी जो आ, जब आ, कुछ दिन पहले जो पटना में रैली हुई थी, राइट, उसमें jdu का लीडरशिप था, बीजेपी के कार्यकर्ता को मरवा दिया गया, कितने लोग जख्मी भी हुए थे हमारे क्षेत्र के जो बीजेपी के कार्यकर्ता।
हाँ, हाँ,
आपकी औकात इतनी है कि आप लोग बस जाके लाठी खाएंगे और झंडा उठाएंगे, इससे भला नहीं होने वाला है।
हम्म, बिल्कुल।
टिकट मिलने के समय आपके पसंदीदा नेतृत्व को भी नहीं मिलता, आप जिसके लिए जान देते हैं उनको टिकट भी नहीं मिलता है। जो नेतृत्व समाज में घूम रहे हैं, कुछ रियली कुछ कर रहे हैं, दुख सुख में शामिल हो रहे हैं, उनको टिकट नहीं मिल रहा है। वही राजद की हालत।
अच्छा, कुछ लोग पैसे लेके आ रहे हैं, डायरेक्ट टिकट पैसे दे रहे हैं और टिकट लेके चले।
हाँ, ये हाँ, हेलीकॉप्टर लैंडिंग होती है यहाँ पे, पैराशूट लैंडिंग जो बोलते हैं, वैसा कल्चर है। तो मैं कहूंगा कि आप लोग असली हकीकत को समझे, कोई भी पार्टी हो।
जी।
ये तो मैं बीजेपी और jdu का नाम इसलिए लिया कि ये घटना है जो काफी करीबी घटना है, पिछले कुछ महीनों की घटना है जिसमें आपके युवा कार्यकर्ता गया के कार्यकर्ता की मौत हो गई, यहाँ के कितने लोग लाठी डंडे के शिकार हुए, राइट। उसी तरह आप राजद की बात ले लें तो राजद भी इस बार बहुत सारे जो अच्छे प्रत्याशी उनके लिए जान दिए हैं, उस पार्टी को बनाने में उनकी भूमिका रही है, उनको नेग्लेक्ट करने पे तुले हुए हैं, उनको टिकट नहीं दे रहे हैं, कुछ नए नए प्रत्याशी को दिए, ऐसी बहुत सारी चीजें। तो हमें और आपको, अगर हम लोग किसी पार्टी से जुड़े हैं तो हमें अपना वैल्यू समझना चाहिए कि हमारी औकात क्या है। तो देखिए, ये जो चीजें हैं, इलेक्शन जो हर पांच साल बाद आना जाना है, तो इस पे ऊपर के जो नेतृत्व हैं सब एक हैं, एक ही परिवार है, बस हम और आपको बीच में एक लकीर और दरार खींच जा, खींची जाती है जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे, और विभिन्न विभिन्न ऐसे ऐसे चीजों को लाया जाता है जिससे कि हम और आप बढ़ जाएं। तो मैं ये चाहूंगा कि हम लोग ग्राउंड पे वोट हम तो हाँ।
देखिए, लोकतांत्रिक, बिल्कुल, देखिए लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र है हमारा देश। लोकतंत्र में सबको अधिकार है चुनाव लड़ने का, और उसी अधिकार के तहत Prakash Mani Tiwari जी भी चुनावी मैदान में आए हुए हैं और जनता के बीच लगातार जा रहे हैं और जनता से वोट देने की अपील कर रहे हैं। हालांकि आपको बता दें, इन्होंने एक बहुत ही अच्छी बात कही कि इस बिहार की राजनीति में एक बहुत बड़ा गैप है, यानी जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो समाज में बदलाव कर सकते हैं, उन जैसे लोगों को अच्छी बात कही कि इस बिहार की राजनीति में एक बहुत बड़ा गैप है, यानी जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो समाज में बदलाव कर सकते हैं, उन जैसे लोगों को जनता नहीं समझ पाती है। और पैराशूट लैंडिंग से कुछ लोग आते हैं जो पार्टियों को पैसा देते हैं, अच्छी खासी मोटी रकम देते हैं और उसके बाद से पैसे खर्च कर चुनाव जीतने की कोशिश करते हैं, और बाद में जब वो चुनाव जीत जाते हैं तो उन्हीं पैसों को निकालने के लिए वो लगातार मेहनत करते हैं, न कि जनता के विकास के लिए।
तो Prakash Mani Tiwari के साथ साथ और भी कई सारे निर्दलीय उम्मीदवार हैं जो कि इस बार चुनावी मैदान में होंगे और देखना दिलचस्प होगा कि सीवान की जनता इस बार सीवान की एमपी किसको बनाती है। देखते रहिए NEWS INDIA TAK।
गोरखपुर में प्लॉट लेना हुआ आसान। बंधन पैराडाइज, आपके सपनों का टाउनशिप, जहां आपको एक ही कैंपस में मिलेगी अस्पताल, स्कूल, पार्क, शॉपिंग एरिया जैसी सभी जरूरी सुविधाएं। एयरपोर्ट से मात्र तीन किलोमीटर की दूरी पर नेशनल हाईवे के किनारे माडापार, जहां मिलेगा आपको शांत, प्राकृतिक और सुरक्षित वातावरण। सिर्फ 25% भुगतान कर बाकी आसान किस्तों में करे पेमेंट। तो इंतजार किस बात का, आज ही दिए गए नंबरों पर कॉल करिए, हमारा साइट विजिट करिए। हमारा पता है बुद्ध विहार पार्ट ए, निकट जीडीए ऑफिस, तारामंडल, गोरखपुर।